नमस्कार, बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आशीष प्रमोद गोस्वामी। खबरों की शुरुआत एक बार फिर से करेंगे हम। पूर्व मंत्री naseem akhtar पर राजकार्य में बाधा का मुकदमा, मुकदमे के विरोध में naseem akhtar के समर्थक जुट गए हैं। विजय लक्ष्मी पार्क में ये सैकड़ों समर्थक जुटे हुए हैं। विरोध रैली के रूप में कलेक्ट्रेट कूच करने का पूरा कार्यक्रम है। एहतियात के तौर पर पुलिस बल तैनात है। बड़ी खबर है इस वक्त की, पुलिस बल को तैनात किया गया क्योंकि ज्यादा संख्या में समर्थक। पूर्व मंत्री naseem akhtar पर राजकार्य में बाधा डालने का जो मुकदमा है उसके विरोध में उनके समर्थक जुट गए हैं। विजय लक्ष्मी पार्क में प्रदर्शन वहां पर जारी है। विरोध रैली के रूप में कलेक्ट्रेट कूच करने का पूरा कार्यक्रम है। एहतियात के तौर पर पुलिस बल जो है वो तैनात किया गया है। कलेक्ट्रेट तक जाने का पूरा कार्यक्रम इनका, पुलिस जाब्ता तैनात कर दिया गया ताकि स्थिति, कानून व्यवस्था, लॉ एंड ऑर्डर की ना बिगड़े। एहतियात के तौर पर पुलिस बल यहां पर तैनात कर दिया गया है। आपको बता दें कि पूर्व मंत्री है naseem akhtar, उनके ऊपर राजकार्य में बाधा डालने का मुकदमा दर्ज हुआ है और इसी मुकदमे के विरोध में उनके समर्थक जो है वो विजय लक्ष्मी पार्क में कलेक्ट हुए हैं, इकट्ठा हुए हैं और यहां से कलेक्ट्रेट तक रैली निकालने का एक पूरा कार्यक्रम है, विरोध रैली। अब ऐसे में पुलिस जाब्ता तैनात किया गया है ताकि स्थिति ना बिगड़े। विरोध रैली के रूप में कलेक्ट्रेट कूच करने का पूरा कार्यक्रम है। पुलिस बल को पहले ही तैनात कर दिया गया है ताकि चीजें कंट्रोल में रहें। पूर्व मंत्री naseem akhtar पर मामला दर्ज हुआ और उसके बाद तस्वीरें सामने आई हैं जो हम आपको दिखा रहे हैं। तस्वीरें देख लीजिए क्योंकि काफी संख्या है इनके समर्थकों की। अभिजीत हमारे सहयोगी कनेक्ट हो गए फोन लाइन पर। अभिजीत, क्या था पूरा मामला, आखिर क्यों इतनी संख्या में इकट्ठा हुए हैं naseem akhtar के समर्थक?
देखिए, पूरे घटनाक्रम को समझने के लिए बेहद जरूरी है। 13 जून का ये घटनाक्रम है जब अजमेर के रीत ऑफिस में गांधी दर्शन समिति की ओर से एक सरकारी कार्यक्रम आयोजित किया गया था, प्रशिक्षण शिविर, जिसमें समन्वयक थे श्री गोपाल बाहेती, वो मौजूद थे और वहां पर जो है एसडीएम पुष्कर और बीडीओ ग्रामीण मौजूद थे। लेकिन उसी दिन जो है दौरई ग्राम पंचायत में महंगाई राहत शिविर चल रहा था, जिसमें दोनों अधिकारी नहीं पहुंचे थे, जिसकी शिकायत करने के लिए पूर्व मंत्री naseem akhtar इंसाफ, उनके पति इंसाफ अली, बेटे सहित करीब 20-30 कार्यकर्ता वहां पहुंचे थे और वहां इस तरह के आरोप लगाए गए थे शिकायत में कि उन्होंने वहां पर मिसबिहेव किया है, राजकार्य में बाधा उत्पन्न की है, जिसका मुकदमा जो है परसों देर रात को जो दर्ज हुआ और जब ये मुकदमा की जानकारी पहुंची उसके बाद से अजमेर की राजनीति में भूचाल आया हुआ है। इसके पूरे रिफ्लेक्शन के तौर पर, इसके रिएक्शन के तौर पर आज naseem akhtar इंसाफ के समर्थक जो हैं बड़ी संख्या में अजमेर में एकत्रित हुए हैं। उनके पति जो इंसाफ अली हैं, कांग्रेस नेता, उन्होंने इस पूरे प्रोटेस्ट को लीड किया है। उनके साथ में जो पूर्व विधानसभा चुनाव लड़े हुए हैं हेमंत भाटी, महेंद्र सिंह रलावता, निवर्तमान शहर अध्यक्ष विजय जैन, तमाम लोग मौजूद थे। और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने सीधे सीधे आरटीडीसी के चेयरमैन जो हैं dharmendra rathore, उन पर सीधा आरोप लगाया है कि dharmendra rathore जो है वो जिले में कांग्रेस को समानांतर रूप से चला रहे हैं और चुन चुन के कांग्रेस के नेताओं को और कार्यकर्ताओं को हाशिए पर लाने का प्रयास कर रहे हैं। तो ये उसी की परिणति में एक झूठा मुकदमा जो है बीडीओ अजमेर ग्रामीण विजय सिंह चौहान को प्रेरित करके दर्ज करवाया गया है। जबकि इंसाफ अली जो naseem akhtar के पति हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में खुलकर आरोप लगाए हैं कि जो बीडीओ अजमेर ग्रामीण है विजय सिंह चौहान, ये इनके खिलाफ भ्रष्टाचार की एक दर्जन शिकायतें जो है पिछले 2 साल में naseem akhtar इंसाफ जो है मुख्यमंत्री ashok gehlot से कर चुकी है। बीच में इनका तबादला भी हो गया था, लेकिन बाद में राजनीतिक वधस्त के चलते, राजनीतिक हस्तक्षेप के चलते विजय सिंह चौहान को वापस से अजमेर में ग्रामीण में पदस्थापित किया गया। और दूसरी बात कि महंगाई राहत शिविर में अधिकारी नहीं पहुंच रहे थे, जिसके चलते दौराई ग्राम पंचायत के लोगों ने शिविर का बहिष्कार कर दिया था। इसका तकाजा करने के लिए naseem akhtar इंसाफ अपने समर्थकों के साथ पहुंची थी, लेकिन वहां पर पहले से सुनियोजित तरीके से इस तरह का माहौल बनाया गया और एक झूठा मुकदमा जो है पीसीसी उपाध्यक्ष और पूर्व मंत्री naseem akhtar इंसाफ के खिलाफ दर्ज करवाया गया। तो उसके विरोध में ये पूरा घटनाक्रम जो है आज यहाँ पर हुआ है। और अजमेर की कांग्रेस की राजनीति की बात करेंगे तो लगभग एक साल से इस तरह की बातें जो है कांग्रेस के अंदर खाने में दबी जुबान में कही जा रही थी, लेकिन आज खुलकर जो चार बड़े चेहरे हैं अजमेर की कांग्रेस के, चाहे वो पूर्व अध्यक्ष रहे हों महेंद्र सिंह रलावता जो अजमेर उत्तर से विधानसभा का चुनाव लड़े हुए हैं वो मौजूद हैं, अजमेर दक्षिण से विधानसभा का चुनाव लड़े 2 बार हेमंत भाटी वो मौजूद थे, निवर्तमान शहर अध्यक्ष जो हैं विजय जैन वो मौजूद हैं, खुद इंसाफ अली जो naseem akhtar के पति हैं। इन चार बड़े नेताओं ने आज एक स्वर में धर्मेंद्र सिंह राठौर की मुखालफत की है और उन पर सीधा सीधा आरोप लगाया है कि वे अजमेर में समानांतर कांग्रेस चला रहे हैं, जो कि सही नहीं है। कांग्रेस को अगर चुनाव जीतना है, सरकार बना रिपीट करनी है तो कांग्रेस को एक मंच पर आना होगा। इस तरह से समानांतर कांग्रेस चलाने से और चुन चुनकर आइडेंटिफाइड करके नेताओं को, इससे पहले जब प्रदेश की सह प्रभारी अमृता धवन अजमेर में फीडबैक लेने पहुंची थी, तब भी गोविंदम समारोह स्थल पर इसी तरह का एक घटनाक्रम सामने आया था, जहां पर आपस में कांग्रेस के कार्यकर्ता गुत्थम गुत्थी हो गए थे, लात घूंसे चले थे, जिसमें जो महेंद्र सिंह रलावता के बेटे शक्ति सिंह रलावता को भी किशनगंज थाने के मुकदमे में नामजद किया गया था।
जी ठीक है, ठीक है,
तो इन तमाम बातों को लेकर जो है किया गया। यहाँ पर अभी इस वक्त तमाम समर्थक जो है कलेक्ट्रेट के बाहर एकत्रित हो गए, नारेबाजी करते हुए एसपी को कलेक्टर ज्ञापन सौंपने का कार्यक्रम है।
ओके ओके, ठीक है अभिजीत, बहुत शुक्रिया आपका इन तमाम जानकारियों के लिए। तो मुकदमे के विरोध में समर्थक जुट गए हैं और प्रदर्शन हो रहा बड़ा, कलेक्ट्रेट तक जाने का पूरा कार्यक्रम है, पुलिस जाब्ता तैनात कर दिया गया है ताकि कानून व्यवस्था की स्थिति ना बिगड़े।